लेक्चर टेंसेस के बारे में। मैं ये मान के चलूँगा कि बेसिक से आप लोगों को स्टार्ट करना है। हालांकि ग्रेजुएट लेवल के पोस्ट से तो थोड़ा सा हर एक को ग्रामर का जो ग्रामर का पिकअप है वो होता है, लेकिन मैं ये मान के चलूँगा कि हमने बेसिक से ही स्टार्ट कर दी है। और आपको मैं कुछ ऐसी ट्रिक्स बताता हूँ जो आपको ज़िंदगी भर याद रहेंगी और ख़ास करके आप टेंस पे कहीं पे भी गलती नहीं करोगे। टेंस के जो भी मार्क्स आएंगे आपको तीन से चार मार्क्स अगर आएंगे तो वो सारे आपको एक मिनट में ही आप खुद ही कर सकेंगे। कुछ फार्मूलाज लेके मैं आया हूँ। पहले थोड़ा सा हम जान लेंगे टेंस क्या होता है। ये अगर उर्दू में भी बताएंगे कि ये ज़माना बोलता है, ठीक है। और इसकी कुछ फार्म्स होती है, टेंसेस की फार्म्स या काइंड्स। इसमें से कोई किसी ने पीजी इंग्लिश में भी किया होगा, तो मैं हर एक को मॉडरेट करके चलता हूँ, ठीक है। हर एक को बराबर लेके चलता हूँ मैं, किसी को पता भी नहीं होती है ग्रामर के बारे में उतना। तो थोड़ा सा पहले हम देख लेंगे टेंसेस के बारे में, टेंस क्या होता है। तो टेंस ऑफ ए वर्ब, और एक बात ख्याल रखना कि यहाँ पे आपको वर्ब की जो फॉर्म्स है वो आपको ज़्यादा लगेंगी, ठीक है। यानी कि first form, second form, third form. अगर वो आप वैसे आप खुद ही कर सकते हो, वो फॉर्म्स आप खुद ही देख सकते हो। अगर नहीं तो आप मुझे कमेंट में कहिएगा, मैं आप लोगों के लिए वर्ब की फॉर्म्स भी लेके आऊँगा। आपको वो सिलेबस में नहीं है, आप हमारा जो सिलेबस है वो टेंस से स्टार्ट हो रहा है। तो देखो क्या बोलता है tense. The tense of a verb shows the time of completeness of an action. किसी भी एक्शन का मुकम्मल होना, ठीक है, कब मुकम्मल हो जाएगी या कब मुकम्मल हुई, जो भी रिप्रेजेंट करता है उसको हम टेंस बोलते हैं। और ये किसका है? Tense of a verb. Verb पता है हम कोई एक्शन, जैसे मैं इस वक्त बोल रहा हूँ, I am speaking, ठीक है, स्पीकिंग, स्पीक वर्ब है और स्पीकिंग इसकी आईएनजी फॉर्म है, I am speaking. वो आपको सारा मैंने टेबल पे समझाया, आपको सारा कुछ समझ आ जाएगा। फिलहाल ये तो वहाँ पे पूछेंगे नहीं आपको what is tense, लेकिन याद रखने के लिए आप ये याद रखो, पहले समझने के लिए कि टेंस क्या होता है, किसी भी वर्ब के कंप्लीट या किसी भी एक्शन के कंप्लीट होने का, ठीक है, वक्त या ज़माना। जैसे कि कुछ एग्जांपल दिया मैंने, आई राइट, आई राइट का मतलब होता है मैं लिखता हूँ, ठीक है, I wrote, ठीक है, मैंने लिखा। और I shall write, ये फ्यूचर में, ये पास्ट, आप ये सारे नीचे आपको सारा कुछ समझ आ जाएगा। तो काइंडनेस ऑफ टेंसेस क्या होती है? Present, past, future. Present हुआ जो मतलब इस वक्त हो रहा है, मौजूदा, ठीक है। पास्ट हुआ जो गुजरा हुआ ज़माना, जो भी एक्शन हमने गुजरे हुए ज़माने में की। प्रेजेंट हुआ जो हम इस वक्त कर रहे हैं, ठीक है, प्रेजेंट। और पास्ट हुआ जो ज़माना गुजर गया, जो हमारा पास्ट था। और फ्यूचर तो पता है, फ्यूचर हुआ आने वाला, ठीक है, आने वाला ज़माना।
और प्रेजेंट टेंस में क्या होता है, present tense it shows the present time of action, जो मैंने बोला जैसे आई ईट, ठीक है, मैं खाता हूँ, प्रेजेंट टेंस। उसके बाद पास्ट टेंस में होता है we played, खेलते थे, ठीक है, हम खेलते थे। उसके बाद फ्यूचर टाइम ऑफ एक्शन। फिलहाल आज के लिए मैंने आप लोगों के सामने प्रेजेंट और पास्ट का किया है, अगले लेक्चर में हम फ्यूचर का देखेंगे। अगर हम इसकी फॉर्म्स देखेंगे तो ट्वेल्व फॉर्म्स है। कितनी फॉर्म्स है? Twelve form of a tense. Present की फोर फॉर्म्स, ठीक है, पास्ट की फोर फॉर्म्स और फ्यूचर की फोर फॉर्म्स, कुल मिला के four four four, twelve forms है टेंसेस की। और आप अगर एक ही याद करोगे आपको बाकी सारे खुद याद हो जाएँगे। फिर देखो क्या होता है इसमें, प्रेजेंट सिंपल, प्रेजेंट की अगर बात कर लेंगे, प्रेजेंट सिंपल है, प्रेजेंट परफेक्ट है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, ठीक है, प्रेजेंट देखो present simple, present continuous, present perfect और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, ये चार चीज़ें आपको प्रेजेंट टेंस में मिलेंगी। यही आपको पास्ट में भी मिलेंगी। कैसे पास्ट यहाँ पे लगाना है, past simple, past perfect, past continuous, past perfect continuous. इसी तरह फ्यूचर सिंपल, फ्यूचर, ठीक है, कंटिन्यूअस, फ्यूचर परफेक्ट और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस। जो इंपॉर्टेंट आज है, देखो यहाँ से ये आपको ट्वेल्व मैंने फॉर्म्स बता दिए, आप लिख भी सकते हो यहाँ पे इसकी जो फॉर्म्स है, यहाँ पे देखो आराम से आप राइट डाउन कर सकते हो, प्रेजेंट सिंपल, प्रेजेंट कंटिन्यूअस, जो भी चीज़ें हैं। लेकिन यहाँ से आपको मैं कुछ ट्रिक्स बताता हूँ, कुछ फार्मूलाज बताता हूँ जो आपको हमेशा याद रहेंगे और यहाँ से ही क्वेश्चन आता है, ठीक है, क्वेश्चन इसी से ही आपको बनते हैं, यहाँ से ही आपको क्वेश्चन मिलेंगे, यहाँ से ही आपको क्वेश्चन मिलेंगे। तो देखिए क्या होता है, जब भी हम कोई चीज़ या कोई काम करते हैं उस पर वर्ब आता है, ठीक है। वर्ब का मतलब मैंने पहले ही बोला आपको कि कोई एक्शन करते हो आप, वर्क जो वर्ब है वो रिप्रेजेंट करता है किसी एक्शन को। जैसे मैं इस वक्त बोल रहा हूँ, आप सुन रहे हो, सुनना आपका वर्ब है, एक्शन है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है देखो, और ए, कुछ सब्जेक्ट होता है। ये चीज़ें अगर आपको पता नहीं है आप ज़रूर मुझे बताओगे तो मैं आपको अगले वीडियो पे लाऊंगा, क्योंकि हमारे सिलेबस पे इतना डीप नहीं है, सिर्फ टेंसेस पढ़ाना है। जहाँ तक हो सके मैं आपको कंसेप्ट क्लियर करवाऊंगा सारा, ठीक है, कि आपको कहीं ना कहीं से मतलब आपके आपको लिंक आन, लिंक करना आना चाहिए और क्वेश्चन भी आपको मिस नहीं होने चाहिए। प्रेजेंट सिंपल में अगर देखेंगे इस पे क्या होता है, देखो किस तरह से प्रेजेंट सिंपल का टेंस बन जाता है, किस तरह इसका सेंटेंस बनाएंगे हम, किस तरह रिकॉग्नाइज कर सकते हैं कि ये प्रेजेंट सिंपल का है। यहाँ पे उर्दू में भी फार्मूला है, ता है, ती है, ते है। मैं खाता हूँ, मैं पीता हूँ, मैं लिखता हूँ, यानी लास्ट पे ता ता आता है तो प्रेजेंट सिंपल का है, ठीक है, प्रेजेंट सिंपल। और एक बात, इस सिंपल को इनडेफिनेट भी बोला जाता है, प्रेजेंट इनडेफिनेट, क्योंकि इस पे हमें टाइम का पता नहीं होता है, इनडेफिनेट होता है। जैसे कि मैं खाता हूँ लेकिन ये पता नहीं है कि मैं कब खाता हूँ, ठीक है, खाता तो हूँ लेकिन कब खाता हूँ, इसलिए इसको इनडेफिनेट भी बोला जाता है। ता है, ती है, ते है, ये सारा आपको सिंपल या इनडेफिनेट में मिलेंगे। मैं खाना खाता हूँ, मैं दौड़ता हूँ, मैं पीता हूँ, जो भी है वो सारा कुछ आपको प्रेजेंट सिंपल में होगा। और इसका क्या फार्मूला है, इस पे किस तरह से ये बनता है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट हुआ, सब्जेक्ट का मतलब जो काम कर रहा है, जैसे मैं मैं खाता हूँ, यहाँ पे सब्जेक्ट मैं हूँ, आई आई राइट, मैं लिखता हूँ, ठीक है, आई I speak, मैं बोलता हूँ, ठीक है। इस पे क्या होता है, सब्जेक्ट और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म मिलती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और सब्जेक्ट आपका प्रेजेंट सिंपल बनाएगा। देखो कैसे, सब जैसे कि मैंने, आप कोई सा भी वर्ब ले लो, आप खुद से भी ट्राई कर लो, आप हज़ारों वर्ब ले सकते हो, फर्स्ट फॉर्म आप इस पे लोगे और ये बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। जैसे मैंने लिया कि मैं लिख रहा हूँ, रहा हूँ नहीं, सॉरी, मैं लिखता हूँ, लिखता हूँ, जब ता आया मतलब इनडेफिनेट है। और इस पे क्या आएगा, सब्जेक्ट, क्योंकि मैं हूँ तो I write, first form of verb आएगा। फिर मैं जो भी लिखता हूँ, लेटर लिख रहा हूँ, ठीक है, नोट लिख रहा हूँ, जो भी लिख रहा हूँ, लेकिन मेन मेरा जो मकसद है यहाँ पे आपको ये क्लियर करवाना, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। जब भी आपको सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म मिलेगी आप बोलोगे ये प्रेजेंट सिंपल का टेंस है। और एक बात यहाँ पे आप याद रखोगे, ही, शी, ठीक है, और सिंगुलर नाउन जो होते हैं उसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस मिलाना है, आगे प्लस ऐड करना है, ठीक है। वर्ब की फिफ्थ फॉर्म भी बोल सकते हैं, हालांकि वर्ब की फोर फॉर्म्स है लेकिन फिफ्थ फॉर्म भी कहीं कहीं हम बोलते हैं। आप ऐसे याद रखोगे। या और एक देसी ट्रिक बताता हूँ मैं आपको, जिसके साथ इज लगता है, जैसे he is, she is, it is, ठीक है, जिसके साथ भी इज लगेगा उसके साथ आपको फर्स्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ लास्ट पे एस ऐड करना है और क्या बन जाएगा वो आपका इनडेफिनेट टेंस। देखो कैसे, प्रेजेंट सिंपल या प्रेजेंट इंडेफिनेट। फॉर एग्जांपल मैंने बोला, मैंने अब सब्जेक्ट लिया वो, वो गाना गा, वो गाना गाती है, क्योंकि ती है ता है आया, उसका मतलब इनडेफिनेट है, सिंपल है। वो गाना गाती है, वो आया, ठीक है, वो, वो गाना गाती है। She, she के साथ इज आता है ना, इसीलिए यहाँ पे एस, क्योंकि फर्स्ट फॉर्म One minute, sing first form है, ठीक है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। हालाँकि अगर शी नहीं होता, ठीक है, अगर आई होता तो सिंग आता, लेकिन क्योंकि आई के साथ इज नहीं आता, आई के साथ आता है am, I am a good boy, ठीक है, जिसके साथ भी इज आएगा उसके साथ आप एस वाली फॉर्म लगाओगे। तो यहाँ पे शी आया, she is आया ना, शी के साथ इज आता है ना हमेशा, तो यहाँ पे आपको क्या आएगा, शी के और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस मिलाना है। फर्स्ट फॉर्म सिंग है और एस मिलाया तो she sings, तो ये आपका प्रेजेंट सिंपल बना, प्रेजेंट सिंपल बना, ठीक है। और ऐसे आप बहुत सारे आप वर्ब ले सकते हो और उनकी फर्स्ट फॉर्म को लेके आप प्रेजेंट सिंपल बना सकते हो। उसके बाद मैंने दूसरा सब्जेक्ट लिया यू, ठीक है, सब्जेक्ट you लिया, तुम चाय पीते हो, ठीक है, या आप चाय पीते हो, you take, क्योंकि take tea, okay, take verb की फर्स्ट फॉर्म है। उसके बाद देखो ये हुआ प्रेजेंट सिंपल का, आपको क्लियर हुआ होगा, I hope कि आपको अच्छे से ये क्लियर होगा। अब हम कंटिन्यूअस की बात कर रहे हैं। कंटिन्यूअस का मतलब हुआ कि कोई काम कंटिन्यूअस हो रहा है। प्रेजेंट कंटिन्यूअस का मतलब इस पे कुछ फार्मूलाज होते हैं। देखो क्या, किस तरह से, सब्जेक्ट तो आ, आपको लेना ही लेना है, ठीक है। उसके बाद कुछ हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं, वन मिनट, हेल्पिंग वर्ब्स, ठीक है ना, is M, तो आपको कुछ फॉर्म्स याद रखनी है। टू बी से निकले सात फॉर्म्स, ठीक है, सात फॉर्म है टू बी की, कौन कौन से आपको ये ये चीज़ें याद रखनी है, ये रटनी है, ये फॉर्म जो मैं लिख रहा हूँ ना, be is am are was were been और बीइंग, ये सात फॉर्म आप याद रखोगे, ये हमें टेंसेस पे लगेंगे, ठीक है। तो देखो क्या होता है, ये सात फॉर्म टू बी की क्या सात फॉर्म है, be is am are was were been being, ठीक है, ये कुछ सात आठ फॉर्म्स है, ये आपको याद रखनी है। फिर से बोल, बोलूँगा मैं, be is am are was were been being, ठीक है। तो ये आठ फॉर्म्स याद रखोगे, बी इंक्लूडिंग आठ फॉर्म्स, बी एक्सक्लूडिंग सात फॉर्म्स आते हैं। तो देखो जब प्रेजेंट कंटिन्यूस की बात कर लेंगे हम, इस पे कौन कौन से आपको, इसको हेल्पिंग वर्ब भी बोलते हैं हम, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब्स कौन कौन से हेल्पिंग वर्ब्स लगेंगे, is am और, is M और कहाँ पे लगेगा आपके प्रेजेंट कंटिन्यूस पे। तो इसका क्या फॉर्मूला बन जाएगा अभी, सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब, चाहे इज़ है चाहे एम है चाहे आर है, ठीक है, और वर्ब की फोर्थ फॉर्म जिसको I N G form भी बोलते हैं। I N G form कुछ नहीं होती है, जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है उसको लास्ट पे I N G हम ऐड करते हैं। जैसे कि फर्स्ट फॉर्म मैंने लिया वर्ब की राइट, इसकी I N G form बनेगी राइटिंग। तो देखो किस तरह से आप इसको यूटिलाइज कर लोगे।
I am writing, write मैंने यहाँ पे वर्ब लिया और आई को सब्जेक्ट लिया, आई के साथ एम आएगा, ठीक है, ये हर एक को पता होगी। I am writing a letter, और याद रखना रहा हूँ, रहे है, रही हूँ, ठीक है, कंटिन्यूस के साथ आता है। I am writing a letter, जब I am writing a letter आया तो ये प्रेजेंट कंटिन्यूस बन जाएगा। क्यों कंटिन्यूस बन गया? Because M verb की फोर्थ फार्म, ठीक है, फोर्थ फार्म I N G वाली फॉर्म। उसके बाद टेक लिया मैंने, ठीक है, you are take, ठीक है, you are taking T आएगा, यू के साथ, क्योंकि यू की you plural है तो इसके साथ आर आएगा, सिंगुलर के साथ इज आएगा। She is singing a song, she is singing a song. I hope कि आपको ये भी क्लियर हुआ होगा। तो आगे चल, तो है और हेज में आप अब अच्छे से फर्क कर सकते हो। इज जिसके साथ भी आएगा हेज, ठीक है, और जिसके साथ इज नहीं आएगा उसके साथ हेव. चलो यहाँ पे देखते हैं हम, थोड़ा तीन चार सेंटेंसेस कर लेंगे हम यहाँ पे इसके। जैसे कि मैंने यहाँ पे वर्ब राइट लिया, क्योंकि यहाँ पे क्या आएगा, हेव और हेज में से एक आएगा और वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगा। वर्ब मैंने यहाँ पे राइट लिया, आई अब क्या आएगा, क्योंकि राइट की थर्ड फॉर्म लेनी है, ठीक है, फर्स्ट फॉर्म नहीं, थर्ड फॉर्म, वर्ब राइट है। I have, आई है चूंकि आई के साथ इज नहीं आता है इसलिए आई के साथ हेज नहीं लेंगे हम, आई के साथ have have लेंगे हम। I have verb की थर्ड फॉर्म रिटन, इसका मुझे मतलब ही नहीं है बाकी सेंटेंस का क्या है, बस यहाँ तक आपका ठीक है, इतना ही हमें देखना है टेंस में। I have written, उसके बाद मैंने टेकन लिया और क्या लिया, you, subject you लिया, you have taken. लेकिन यहाँ पे she, she के साथ क्या आएगा, हेज। क्यों आएगा हेज? Because she is, इसीलिए शी के साथ हेज आएगा, इज जिसके साथ भी आएगा उसके साथ हेज आएगा। तो she has संग, अगर ही आता he has संग, अगर दे आता दे, फॉर एग्जांपल मैंने लिया प्ले, प्ले भी को ही मैंने एक वर्ब लिया, they have played, ठीक है, they have played. इस तरह से आप इसको भी कर लोगे। उसके बाद प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस में भी क्या याद रखना है आपको, have has, पता है आपको हैव और हैज किसके साथ आएगा, प्लस, प्लस यहाँ पे आपको बीन लेना है, बीन, बीन, ठीक है, is am are was were been being, been भी टू बी की एक फॉर्म है, ठीक है, ये आप याद रखोगे बी की फॉर्म जो मैंने बताया, is am are was were been being, सात आठ बार आप रटो इसको, आपको याद रहेंगे ये फॉर्म्स। और plus I N G form, यानी कि वर्ब की फोर्थ फॉर्म, जिसको हम I N G form भी बोलते हैं, यानी कि फर्स्ट फॉर्म को I N G last पे ऐड करना है, वर्ब की फोर्थ फॉर्म बनेगी। तो देखो इस पे क्या मैंने वर्ब लिया राइट का फिर से, हाँ और एक बात देखो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपको टाइम के साथ कुछ खेलना होता है। कैसे? अगर मैं बोलूँगा कि मैं खत लिख रहा हूँ, मैं खत लिख रहा हूँ, मतलब हुआ कि ये परफेक्ट में आएगा, क्योंकि रहा हूँ, रही है, जो भी है, ठीक है, रहा है, ये सब परफेक्ट में आएगा, सॉरी कंटिन्यूस में आएगा, प्रेजेंट कंटिन्यूस में आएगा। लेकिन मैं बोल रहा हूँ आपको कि मैं दो बजे से खत लिख रहा हूँ, जब से आएगा दो बजे से, एक दिन से, तो जब से आया तो आपका ये बनेगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस। और इसके लिए कुछ फार्मूलाज आपको याद रखने हैं, कुछ ट्रिक्स आपको याद रखनी है। देखो कुछ रूल्स, रादर कुछ रूल्स, ट्रिक्स नहीं, कुछ रूल्स याद रखने हैं। जैसे कि मैं बोलूँगा आपको बिल्कुल शार्ट पे हमेशा सिंस और फॉर यहाँ पे आएँगे, ठीक है, कहीं जगह पे सिंस आता है, कहीं जगह पे फॉर आता है। लेकिन एक छोटी सी ट्रिक बताता हूँ मैं आपको, सिंस कहाँ पे लोगे आप, फॉर कहाँ पे लोगे, बहुत कन्फ्यूजन होता है इस पे। जब भी आपको कोई स्टार्टिंग टाइम दिया होगा किसी काम को करने का स्टार्टिंग टाइम, जैसे मैं बोल रहा हूँ कि मैं पढ़ रहा हूँ, ठीक है, मैं पढ़ रहा हूँ, ये हुआ आपका कंटिन्यूस। लेकिन मैं कल मैं नौ बजे से पढ़ रहा हूँ, जब नौ बजे से मतलब मैंने स्टार्ट किया नौ बजे से पढ़ रहा हूँ, इसका मतलब आपके साथ क्या आएगा, स्टार्टिंग टाइम के साथ हमेशा सिंस आता है। और फार हुआ ड्यूरेशन, जैसे मैं एक घंटे से पढ़ रहा हूँ, ठीक है, पता नहीं मैंने स्टार्ट कब किया, लेकिन मैं बोल रहा हूँ मैं एक घंटे से मैं एक घंटे से पढ़ते आ रहा हूँ या पढ़ रहा हूँ, ठीक है। इस, इसी तरह आप इसको इस्तेमाल करोगे। I have been writing a letter since morning, ठीक है, क्योंकि सुबह से मैंने उसका मतलब स्टार्टिंग टाइम दिया, या I have been writing a letter, ठीक है, फॉर एन आवर, ठीक है, ये आप आपको ईजिली याद रहेगा। तो अगर मैं पास्ट पास्ट का भी यही आपको, ठीक है, पास्ट में भी आपको यही मिलेंगे। पास्ट का इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो पे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और आप लोगों को मिक्स हो जाएगा, आराम से एक एक करके हम टेंसेस समझेंगे तो हमारा ग्रामर बहुत अच्छे से आगे जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे किसी को कन्फ्यूजन है सिंस और फार में, और भी वीडियो अगर आपको लगेगा कि कहीं पे मतलब आपको सिंस फार यूटिलाइज करना नहीं आता है, इसके लिए मैं आपको फिर से भी अगली वीडियो पे भी बता दूंगा, ठीक है। तो अभी उसके बाद पास्ट करना है, पास्ट के बाद हम फ्यूचर कर लेंगे, तो हमारा टेंस का लेक्चर जो है ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर पे हम पास्ट और फ्यूचर दोनों को एंड कर लेंगे। Thank you very much.